नमस्कार and welcome to the Gyani Gurukul. दोस्तों, आज हम बात करेंगे अमेरिका की खेती के विषय में और यह भी जानेंगे कि यह भारत की खेती से किस तरीके से भिन्न है, अलग है। अमेरिका यानी विश्व की एक सुपर पावर, जिसका नाम सुनते ही हमें बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स, ढेर सारा पैसा, अमीर लोग, उनकी याद आती है। अमेरिका यानी लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, जिसे मौक़ों का देश कहा जाता है, अवसरों का देश कहा जाता है। वहाँ खेती होती भी है या नहीं? क्योंकि न्यूयॉर्क ले लीजिए, उसकी स्काई लाइन को आप देखते हैं, कैलिफोर्निया की सिलिकॉन वैली चले जाइए, उनकी सिलिकॉन सिटी को आप देखते हैं। मतलब वीडियो तो मज़ेदार होने वाला है, साथ ही साथ कई चीज़ें हमें जानने को मिलेगी। ये देखते हैं कि कितने लोग आजकल वहाँ पर किसानी कर रहे हैं। भारत भारत में जहाँ साठ फ़ीसदी आबादी किसी न किसी तरह से खेती से जुड़ी हुई है, वहीं अमेरिका में सिर्फ तेईस लाख लोग ही खेती करते हैं। अब आप सोचेंगे कि सिर्फ इतने से लोगों की खेती में इतने बड़े देश की खाद्य ज़रूरतें कैसे पूरी हो जाती हैं। और एक वक्त था जब अमेरिका भारत को भी अनाज दिया करता था। तो ये है कैसे संभव? देखिए, कारण क्या है, भारत में जो ज़मीन होती है वो पैतृक संपत्ति मानी जाती है और पीढ़ी दर पीढ़ी परिवार में बढ़ती जाती है। इसका यह नतीजा होता है कि भारत में एक खेत का औसत आकार बहुत छोटा हो जाता है। हमारे यहाँ एक खेत औसतन दो दशमलव पाँच हेक्टेयर का होता है, जबकि अमेरिका में खेती बड़े स्तर पर की जाती है। वहाँ पर एक खेत की औसत आकार करीब ढाई सौ हेक्टेयर होता है। इसलिए जो कम लोग वहाँ खेती कर रहे हैं वे बड़े स्तर पर वहाँ खेती कर रहे हैं, जबकि भारत में ज़्यादातर लोग छोटे स्तर पर खेती से जुड़े हैं। भारत में किसान पारंपरिक तौर पर खेती से जुड़े होते हैं, चाहे आप परिवार के कारण उसे कह लीजिए, हमारे समाज की व्यवस्थाओं के कारण कह लीजिए। लेकिन जब आप अमेरिका में देखते हैं तो अधिकतर जो किसान होते हैं वे काफ़ी पढ़े लिखे होते हैं। अपनी पढ़ाई लिखाई पूरी करने के बाद वे कृषि विज्ञान की पूरी जानकारी लेते हैं और इसके बाद ही खेती को एक व्यवसाय के तौर पर शुरू करते हैं। इससे यह होता है कि उन्हें सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई गई सारी सुविधाओं के बारे में अच्छे से पता होता है। साथ ही साथ विज्ञान के क्षेत्र में नए शोध, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से खेती में और लाभ भी पहुंचाते हैं। और इसी कारणवश छोटी-छोटी चीज़ें जुड़कर बड़ा अंतर पैदा करती हैं। जैसे किसान जो होता है अमेरिका का, वह नियमित तौर पर अपने खेत की मिट्टी की जांच करवाता है। इससे वह यह सुनिश्चित कर पाता है कि उसके खेत की मिट्टी किस फसल के लिए अनुकूल है, उसकी उर्वरा शक्ति कितनी है। मौसम की जानकारी लेने के लिए वह सैटेलाइट तस्वीरों का इस्तेमाल करता है। सैटेलाइट का जो सिस्टम होता है, जो जीपीएस होता है, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, ये अमेरिका की ही then है विश्व को। तो जो गूगल मैप हो गया, गूगल अर्थ हो गया, इसका बहुत अच्छा इस्तेमाल करता है एक अमेरिकी किसान। और यही वजह है कि साल भर में अनेक फसलें उगा लेता है एक अमेरिकी किसान, जबकि भारतीय किसान के पास अमूमन यह सुविधाएँ नहीं होती, वह अपनी मिट्टी की जांच नियमित तौर पर नहीं करवा पाए हैं। साथ ही मौसम पर अत्यधिक निर्भरता के कारण भी हमारे यहाँ के किसान साल में ज़्यादा से ज़्यादा तीन फसलें ही कर पाते हैं, खरीफ, रबी और जायद। सरकार ने मिट्टी के परीक्षण के लिए, चाहे केंद्र की हो या फिर राज्य की हो, उन्होंने कई योजनाएँ शुरू की हैं, जैसे सॉइल हेल्थ कार्ड हो गया, e mobile soil health card हो गया। इन सारी योजनाओं पे अगर आप एक डेडिकेटेड वीडियो चाहते हैं तो कमेंट्स में लिखकर बताइएगा। साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।
अमेरिका विश्व भर में टेक्नोलॉजी के लिए जाना जाता है, तो ऑब्वियस है कि खेती किसानी में भी टेक्नोलॉजी का व्यापक इस्तेमाल करता है अमेरिका। भारतीय किसान और अमेरिकी किसान के बीच में कृषि के तरीके में बहुत अंतर होता है। भारतीय किसान प्रायः परंपरागत तकनीकों का इस्तेमाल करता है, उससे ही खेती करता है जिसमें तकनीकों का सीमित इस्तेमाल होता है। हमारे यहाँ कृषि श्रमिकों पर अधिक निर्भर करती है, जबकि अमेरिका में कृषि पूंजी आधारित है और बड़ी और लेटेस्ट तकनीक का इस्तेमाल खेती के लिए किया जाता है। भारतीय किसान आज भी सिंचाई के लिए मानसून पर निर्भर करता है, जबकि अमेरिकी किसान तकनीक के सहारे साल भर उचित सिंचाई व्यवस्था का फ़ायदा उठाता है। चूँकि अमेरिकी खेत विशाल होते हैं, इसलिए उनके पास उनकी फसल को स्टोर करने के लिए भी हाईटेक गोदाम होते हैं, जबकि हमारे पास यह सुविधा सिर्फ और सिर्फ बड़े किसानों के पास होती है। इसलिए विपरीत परिस्थितियों में भी अमेरिकी किसान अपनी उपज को बचाने में कामयाब हो जाते हैं। कैपिटलिस्ट इकोनॉमी यानी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, जहाँ पैसे का बोलबाला होता है, कई बार इससे बाकी जो लोग होते हैं उनका शोषण भी होता है। मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ कि अमेरिका में इसका किस तरीके से दोहन किया जा रहा है, जो छोटे किसान हो गए, छोटे व्यापारी हो गए, उनका। वैसे तो अमेरिका में किसान आमतौर पर बड़े ही हैं और समृद्ध भी, लेकिन कुछ छोटी जगहों में कॉरपोरेट फार्म्स दोहन कर रहे हैं छोटे किसानों का। इसका सबसे बड़ा उदाहरण है पानी की चोरी। कई बार ऐसा होता है कि सूखा या अकाल पड़ जाता है, लेकिन जो कॉरपोरेट फार्म्स होते हैं उनके पास वैसे ही सावन की तरह लहलहाती हरी फसल होती है, बाकी दूसरे किसानों के पास पानी पीने के लिए भी नहीं होता। और मज़े की बात यह है कि दोनों एक ही जगह पर हैं भौगोलिक स्थिति के अनुसार। एक वेब सीरीज़ भी है गोलायथ करके, कभी वक्त मिले तो आप देखिएगा, उसका जो सेकंड सीज़न है वो इसी चीज़ पर बेस्ड है कि कैसे कॉरपोरेट farm बाकी छोटे किसानों का दमन कर रहा होता है और एक जो लॉयर होता है वो उनकी लड़ाई लड़ता है। भारत में किसान अगर किसी चीज़ से सबसे ज़्यादा ग्रसित है तो वह है कि उनका सही दाम ना मिल पाना उपज का। हम देखते हैं जो प्याज बाज़ार में सौ रुपये किलो तक बिकती है, वही किसान को महज पाँच रुपये, चार रुपये या दस रुपये ज़्यादा से ज़्यादा मिल पाते हैं। अमेरिकी किसान एक बड़े कॉरपोरेट या संस्था की तरह काम करते हैं। उनके पास मजदूर, लेटेस्ट तकनीक, वैज्ञानिक मदद भी होती है। इसके कारण वे बाज़ार से सीधा संबंध बना पाते हैं। ना सिर्फ वे अपनी उपज को फूड प्रोसेसिंग कराते हैं, साथ ही साथ बाज़ार में सीधे बेचकर फ़ायदा भी उठाते हैं। भारत में इसके विपरीत है। हमारे यहाँ जो फ़ायदा किसानों को मिलना चाहिए वह अक्सर बिचौलिए ले जाते हैं, क्योंकि किसान सीधा बाज़ार से जुड़ा नहीं हुआ है। भारत सरकार ने इस विषय को रिसॉल्व करने के लिए काफ़ी प्रयास किए थे। इसके लिए उन्होंने ई नाम करके एक नई मंडी बनाई थी, नया मार्केट प्लेस, जो कि पी ए सी एस यानी प्राइमरी agriculture क्रेडिट सोसाइटी द्वारा संचालित किया जाता था। यह ई नाम काफ़ी बड़े स्तर पर सफल रहा है, देश भर की मंडियों से इसे जोड़ा गया है, पर अब भी पहुँच इसकी बहुत लिमिटेड है, बहुत प्रयास इस पर होने बाकी हैं।
नवीनतम जानकारी, कार्यकुशलता और वैज्ञानिक मदद के परिणाम स्वरूप कृषि में कम ज़मीन होने के बावजूद भारत की अपेक्षा अमेरिका में उपज बहुत ज़्यादा है। आंकड़ों के अनुसार चावल की प्रति हेक्टेयर उपज भारत में करीब तीन टन है, लेकिन यही अमेरिका में करीब आठ टन है। मक्के की उपज भारत में प्रति हेक्टेयर करीब दो टन है और अमेरिका में यह नौ टन है। इसी तरह गेहूँ की उपज में भी अमेरिका के किसान हम सबसे बहुत आगे हैं। एक वाजिब प्रश्न उठता है, यह सब संभव कैसे हो पाया? और इसका सबसे साधारण और स्पष्ट उत्तर है सरकारी मदद। हालाँकि कहने के लिए तो भारत और अमेरिका के किसानों में यह एक समानता है कि दोनों ही देशों को सरकारी मदद मिलती है और यह बात बहुत स्पष्ट भी है, चूँकि कृषि एक अनिश्चितता से भरा व्यवसाय है। तमाम मानवीय प्रयासों के बावजूद कभी-कभार मौसम की मार से फसलें बर्बाद हो जाती हैं। यद्यपि इसी कारणवश यह दोनों देशों के अलावा भी विश्व भर के सभी देश अपने किसानों के लिए मदद करते हैं सब्सिडी देकर। अब खैर पाकिस्तान की बात अलग है, वो तो खैर क्या ही करेंगे, वो अपनी मिलिट्री पालने में व्यस्त है तो और क्या ही करें। अमेरिका में दी जाने वाली सब्सिडी भारत की तुलना में बहुत ज़्यादा है। एक आंकड़ों की मदद से मैं ये बात आपके सामने स्पष्ट करता हूँ कि एग्जैक्टली क्या है। विश्व व्यापार संघ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का एक एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट ऑन agriculture, जो कि सब्सिडी के बारे में बात करता है। उसमें तीन तरीके की सब्सिडी के बारे में बताया गया है। ट्रैफिक लाइट अप्रोच के ये प्रेरित है। एक ग्रीन बॉक्स है, एक एम्बर बॉक्स है, एक ब्लू बॉक्स है। ग्रीन बॉक्स के तहत दी गई सब्सिडी के कारण वस्तु पर बाजार में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता, उसके मूल्य में कोई अंतर नहीं आता। इसके तहत वैज्ञानिक अकम्प्लिशमेंट हो गए, रिसर्च एंड डेवलपमेंट हो गया, नई किस्मों को ईजाद करना। एम्बर बॉक्स के तहत दी गई मदद बाजार में मूल्यों में बदलाव लाती है। इसमें भारत की जो एमएसपी होती है, जिसे आप कहते हैं मिनिमम सपोर्ट प्राइस यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य, इसे एम्बर बॉक्स सब्सिडी के अंदर रखा जाता है। ब्लू बॉक्स सब्सिडी को भी एम्बर बॉक्स सब्सिडी के तहत ही देखा जाता है, बस इसे किसी एक सेक्टर, स्पेसिफिक सेक्टर में दिया जाता है, जैसे पोल्ट्री सेक्टर हो गया, लाइव स्टॉक का सेक्टर हो गया, या फिर पर्ल उत्पादन का सेक्टर हो गया, या मान लीजिए आप आयुर्वेदिक मेडिसिन उत्पादन का सेक्टर हो गया। और इसी एग्रीमेंट में एक प्रिंसिपल है जिसे डी मिनिमस प्रिंसिपल कहा जाता है, जिसमें कहा गया है कि एक प्रगतिशील देश ज़्यादा से ज़्यादा दस परसेंट ही सब्सिडी दे सकता है पूरे जो एग्रीगेट मेजर्स की होती है, और दस परसेंट ये agriculture के टोटल वैल्यू है, जो प्रोडक्शन का टोटल वैल्यू उसका है। वही ये जो डेवलप्ड कंट्रीज़ होती है उनके लिए सिर्फ ये पाँच फ़ीसदी होता है। और इसी मुद्दे पर भारत को घेरने का प्रयास करते हैं डेवलप्ड कंट्रीज़। जो विकसित देश होते हैं वो ग्रीन बॉक्स सब्सिडी बहुत अधिक देते हैं। एक औसतम अनुपात लगाया गया था अगर आप सारी सब्सिडीज़ को मिला लें तो एक विकसित देश जैसे कि अमेरिका अपने किसान पर, प्रति किसान पर करीब छियालीस हज़ार डॉलर की सब्सिडी देता है। और यहीं पर एक प्रगतिशील देश जैसे कि चाइना, वो सिर्फ एक हज़ार छः सौ तीस डॉलर की सब्सिडी देता है प्रति किसान। भारत में यह और भी कम है और वहीं यूरोपियाई संघ के कई देशों में यह छियालीस हज़ार डॉलर से भी अधिक है। आज जब क्लाइमेट चेंज के साथ साथ दुनिया भर के किसान मुसीबतों में बड़े हुए हैं, अमेरिका के किसान भी भारतीय किसानों की तरह बाढ़ और सूखे की मार झेल रहे हैं, लेकिन इन सभी सब्सिडीज़ के कारण अमेरिका के किसान भारतीय किसानों से काफ़ी बेहतर स्थिति में हैं। अमेरिका में किसान सबसे ज़्यादा फल और सब्जियों के लिए खेती करते हैं। यहाँ पर मक्के की खेती सबसे अधिक होती है तथा मक्के की नई किस्मों का उत्पादन भी आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। अमेरिका में अनाज की फसलें जहाँ मक्का, गेहूँ, धान, चावल इत्यादि हैं, वहीं नकदी फसलें कपास, तंबाकू, लेवेंडर, गन्ने की खेती बहुत की जाती है। फलों में अमेरिका सेब, संतरा, स्ट्रॉबेरी, मौसमी, केला, अमरूद, तरबूज, ब्लैकबेरी, ब्लूबेरी और पपीता उगाता है। अमेरिका की प्रमुख सब्जियाँ मटर, प्याज, आलू, टमाटर, स्विस चार्ड, कुकुम्बर, भिंडी, गाजर, मूली, फूल गोभी, ककड़ी और लहसुन है। अब खेती बाड़ी की बात हो रही है, मतलब ग्रामीण अंचल, और अगर आप सोच रहे हैं कि अमेरिका के गाँव कैसे होते हैं तो एक नज़र डालते हैं। अमेरिका के गाँव बहुत हरे भरे होते हैं। वहाँ के गाँव में तकरीबन सभी घरों में शहर जैसी ही सुविधा उपलब्ध होती है। अमेरिका के गाँव में तकरीबन पच्चीस फ़ीसदी सड़कें प्राइवेट होती हैं। गौर कीजिएगा, प्राइवेट सड़कें वो स्वयं किसानों की खुद की होती हैं। आज भारत में जहाँ हम प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना, मुख्यमंत्री सड़क योजना कर रहे हैं ताकि किसान के खेत से मंडी तक का रास्ता तय हो सके, वहाँ पे किसानों की, अमेरिका में किसानों की खुद की सड़कें होती हैं। अमेरिका के गाँव में आपको नए और पुराने ज़माने के छोटे मोटे घर हमेशा देखने को मिल जाएँगे। इन गाँव में रहने वाले किसानों के पास स्वयं का ट्रैक्टर, कार, कृषि संसाधन होते हैं। अमेरिका के गाँव में रहने वाले ज़्यादातर किसान अमीर होते हैं और अन्य देशों के कई लोग यहाँ पर काम करने आते हैं। हाल ही में मेरे एक मित्र जो पंजाब से आए थे, उन्होंने बताया कि उनके एक परिचित हैं जो कनाडा में नौकरी करते हैं। वे एक farm में ही नौकरी करते हैं, वहाँ पे उनका कार्य बेर चुनने का है। अमेरिकी किसानों के farm, farm हाउस और कृषि की सारी जानकारी आपको गूगल पर मौजूद मिलेगी। अमेरिका की खेती के साथ साथ पशुपालन, मुर्गी पालन का भी कार्य बड़ा अच्छा चलता है। यहाँ के किसान देश और विदेश में होने वाले आयोजनों में भाग लेते हैं, उनकी तकनीक प्रौद्योगिकी को विकसित करते हैं ताकि कृषि के क्षेत्र में और ज़्यादा मुनाफा कमा सकें। आज भारत में भी कृषि की कई उन्नत तकनीकों का प्रयोग किया जा रहा है। टेक्नोलॉजी के मामले में भी भारत अग्रसर हो रहा है। भारतीय किसान भी बहुत समझदार होते जा रहा है। जब मैं इस विषय पर रिसर्च कर रहा था तो मुझे एबीपी न्यूज़ का एक आर्टिकल मिला जिसमें पढ़े लिखे होते हैं किसान के सब टाइटल के अंदर लिखा हुआ था कि भारत में खेती की परिभाषा अनपढ़ होने के रूप में गढ़ी गई है। इसका अर्थ है यदि कोई किसान है तो उसे अनपढ़ के रूप में देखा जाएगा, जबकि अमेरिका के अधिकांश डिग्री होल्डर होते हैं किसान। मुझे लगता है यह बात गलत लिखी। आज भारतीय किसान भी इतना सक्षम हो गया है, समझदार हो गया है कि वह भी तकनीक के भले हो सकते एकदम उत्तम किस्म नहीं, लेकिन बाकी लेवल पर अच्छी खेती कर रहा है। आज आपको भारत के कई क्षेत्रों में पॉली हाउसेस दिख जाएंगे, कई जगह ड्रिप इरिगेशन दिख जाएगा, रूफटॉप farming के साथ साथ हाइड्रोपोनिक farming हो रही है। तो मैं यह तो नहीं मान सकता कि भारत का किसान अनपढ़ है। जो पैतृक किसानी के क्षेत्र में रहते थे उनकी नई जनरेशन पढ़ लिख के नए संसाधनों के साथ, नई तकनीक के साथ कृषि के कार्य में संलग्न है। तो इस न्यूज़ आर्टिकल में बहुत छोटी तस्वीर पेश की गई है किसानों की, भारतीय किसानों की। आप भी क्या मेरी बात से वाक्य रखते हैं या फिर नहीं, आप इनकार करते हैं जो बात लिखी है वह सत्य है? मुझे कमेंट्स में लिखकर बताइएगा। साथ ही साथ वीडियो कैसा लगा इसकी भी हमें जानकारी दें। अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। हमारे चैनल की प्लेलिस्ट agriculture, उसमें ढेर सारे और भी वीडियोस पड़े हैं, आप उन्हें भी चेकआउट कर सकते हैं। साथ ही साथ इस चैनल पर हम और भी कई विषयों पर वीडियोस अपलोड करते हैं, तो एक बार उन्हें भी ज़रूर देखें। अपना साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।